सभी प्रिय स्टूडेंट्स और लर्नर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत नमस्कार और एक बार और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम आगे का जो हमारा रह गया था। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि कक्षा बारहवीं English विषय को हम कंटिन्यू करते हुए देख रहे हैं। आपके वार्षिक परीक्षा की दृष्टि से जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पोर्शन है उसको हम सबसे पहले कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें से lesson 01 जिसका नाम है जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, teach me to listen lord. इसका मतलब आपको पता चल ही गया होगा कि हे भगवान मुझे सुनना सिखा दीजिए। उसके बाद में हमने कल के जो लास्ट टाइम हमने वीडियो बनाया था, आपने यदि नहीं देखा है तो उसको बिल्कुल देख सकते हैं, प्लेलिस्ट पर जाकर के आप देख सकते हैं, हमारे चैनल पर जाकर आप जो है देख सकते हैं। तो हमने ये डिब्बा पूरा कंप्लीट किया, किस बारे में इसको बताया गया है, इस चित्र को भी कवर किया है और उसके बाद जो है फर्स्ट जो लाइन्स यहाँ पे दी गई है पोएम्स की, उसे भी हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब हम सेकंड्स जो स्टेजा दिया गया है इसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और इसके बाद जो है अन्य और दो स्टेजा दिए गए हैं, उनको भी हम कंप्लीट करने की कोशिश कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। जैसे कि आप सभी लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि तीसरा स्टेजा में यहाँ पर लिखा हुआ है, teach me to listen Lord to those far from me, the whisper of the hopeless, the plea of the forgotten, the cry of the anguished. जैसा कि मैंने इन लाइनों को पढ़ के बताया हूँ, तो इन लाइनों से आपने क्या समझा है, मैं मुझे तो अभी तक पता नहीं, लेकिन अब मैं आपको एक एक बात इसमें से समझाने की कोशिश करता हूँ, बहुत ही ज़्यादा बारीकी से समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसा कि यहाँ पर आपको नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है इस डिब्बे में, जो कि आपकी पुस्तक में और ज़्यादातर पुस्तकों में ऐसा रहता है, जैसे ये टेक्स्ट बुक है तो कुछ हार्ड वर्ड जो इन लाइनों में यहाँ पर है जिसका अर्थ हमें मालूम नहीं है, तो उसका जो है डिस्क्रिप्शन कुछ इस प्रकार यहाँ पर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर पहला विस्पर लिखा है, जैसे यह विस्पर शब्द है तो ये विस्पर का मतलब यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि क्या है, अ लो क्वाइट वॉइस और द साउंड समबॉडी मैक्स। इसका मतलब यह है कि बहुत ही धीरे से आवाज़ जो आती है विस्पर लोगों की, जो प्रताड़ित लोग हैं उनकी, तो वही आवाज़ को जो है विस्पर कहा जाता है। होपलेस लोगों की आवाज़ को विस्पर कहा जाता है। जैसे यहाँ पे प्ली लिखा है, प्ली के ऊपर दो लिखा है, तो दूसरे नंबर पे हम देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए दूसरे नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा प्ली का मतलब क्या है, क्या है, एन अर्जेंट इमोशनल रिक्वेस्ट। ठीक है, एक रिक्वेस्ट होता है इसका मतलब इमोशनल रिक्वेस्ट, वो भी अर्जेंट। तो फॉरगोटन लोग जो रहते हैं, फॉरगोटन की प्ली होती है, उनकी एक रिक्वेस्ट रहती है, तो वही रिक्वेस्ट को यहाँ पे जो है फॉरगेटन की प्ली कहा गया है। और तीसरा ऑप्शन में यहाँ पे जैसे एंगेज्ड लिखा गया है, यहाँ पर भी एंगेज्ड आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसका मतलब क्या है तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। People having several pains, mental sufferings are unhappiness. तो अनहैप्पीनेस, जो लोग अनहैप्पीनेस है, जो हैप्पी नहीं है, उसे अनहैप्पीनेस कहते हैं, यानी कि जो दुखी है। और मेंटल सफरिंग है, मानसिक रूप से पीड़ित है, और बहुत ही ज़्यादा सेवरल पेन जिनको है, बहुत ही दर्द हो रहा है, दुख है, ऐसे पीपल को, है ना, ऐसे लोगों को जो है एंगेज्ड कहते हैं। और उनकी जो चिल्लाने की आवाज़ है, रोने की आवाज़ है, उसको यहाँ, उसके लिए यहाँ पे क्राई कहा गया है। तो I hope कि इसमें से मोस्ट ऑफ द वर्ड आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। होपलेस मतलब जो निराशावादी लोग रहते हैं, जिनको निराशा आ गई है, किसी बात की कोई आशा ही नहीं है, कुछ करने की इच्छा ही नहीं है, उसे जो है होपलेस कहते हैं। और फॉरगोटन का मतलब तो आपने देखा ही है कि फॉरगोट मतलब होता है भूलना, एक वर्ब होती है और उसमें टी एन जोड़ देते हैं लास्ट में तो फॉरगोटन बन जाता है। तो ये जो है एक विशेषता बताने वाला जो है एडजेक्टिव या नाउन की तरह यहाँ पर काम करने लगता है। इसीलिए ये जो है फॉरगोटन का मतलब आपको देखने को मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? जो भुला दिए गए हैं जो है समाज के द्वारा, लोगों के द्वारा जो लोग भुला दिए गए हैं उनको फॉरगोटन कहते हैं। और एंगिस्ट मतलब तो आपने देख ही लिया, जो अनहैप्पीनेस है उसको कहते हैं। और इसी तरह से बिस्पर का, पिली का और क्राई का आपने देख ही लिया है। अब यहाँ पर फार लिखा है, इसका भी अर्थ देख ही लीजिए आप, जो है F A R far, far मतलब होता है दूर, ठीक है, कहीं दूर, दूर को कहते हैं फार। तो बाकी मी का मतलब होता है मुझसे, है ना। तो मी जो है आपको पता ही होगा ऑब्जेक्टिव के तौर पर उपयोग किया जाता है इसका, आई का मी होता है। और दो टू दोज मतलब कि वे लोग या जो वे लोग, जो लोग, इस तरह से इसका मतलब लेते हैं टू दोज का। और teach me to listen Lord, ये लाइन तो हम कई जो है समय से और कई बार बता चुके हैं और पढ़ते आ रहे हैं। इसका मतलब आप ही जो है हमें कमेंट करके बताइए क्या है teach me to listen Lord, है ना। तो इस पोएम्स के जो है सभी के अनुसार अलग-अलग मतलब भी हो सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा उचित मतलब मुझे समझ में आ रहा है वो बताने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो टीच मी मतलब मुझे पढ़ा दो, टू लिसन, लिसन करना मुझे सिखा दो या पढ़ा दो, लॉर्ड, लॉर्ड से कह रहा है कभी, तो यही उसका मतलब होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि इन लाइनों का पूरा वास्तविक अर्थ क्या है, क्या हो सकता है इन सबको मिला करके, जोड़ करके और एक्स्ट्रा में कुछ चीज़ें लगा करके, है ना। तो मैं थोड़ा इनको साफ कर लूँ, थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है।
चलिए ये साफ हो गए हैं। अ, तो यहाँ पर जो है teach me to listen Lord, कवि कहते हैं, पोएट कहते हैं, हे भगवान मुझे जो है टीच कीजिए लिसन करना, मुझे जो है सुनना सिखा दीजिए। अब क्या चीज़ सुनना सिखा दीजिए, आगे की लाइनों में दिया है इसका वर्णन। To those far from me, वे लोग जो फार है मुझसे दूर है, उन लोगों को सुनना सिखा दीजिए। अब कौन कौन दूर है इन लोगों से भैया, तो तीन लोग इनसे दूर है। एक तो the whisper of the hopeless, वो लोग जो होपलेस है, जिनके पास कोई आशा नहीं है, है ना, जिनके अपने जीवन में कुछ करने की इच्छा नहीं है, उन लोगों की जो विस्पर है, जो आवाज़ है, उनको सुनना सिखा दीजिए मुझे, है ना। अब और आगे क्या कहता है, the plea of the forgotten, जो फॉरगोटन लोग हैं, जो भुला दिए गए ऐसे लोग हैं जिनका कोई सेंस नहीं है, है ना, तो उन लोगों की प्ली, उन लोगों की भी आवाज़, उन लोगों की भी जो रिक्वेस्ट है, वो जो क्या चाहते हैं वो भी मुझे सुनना सिखा दीजिए, उनकी प्ली को सुनना सिखा दीजिए, ये कवि कहता है, ठीक है। आगे आपको बता दूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में, दो नंबर से और कभी तीन नंबर से, है ना। पोएम से आपके जो है यदि चार नंबर से आया तो यहाँ से ये क्वेश्चन जरूर बनता है कि अ, जो कवि है, कवि के अनुसार कौन लोग दूर है, फार फ्रॉम अस, तो आपको लिखना होगा the whisper of the hopeless, the plea of the forgotten और the cry of the anguished, या आप इन तीनों को बस लिख सकते हैं, होपलेस, फॉरगोटन एंड एंगिस्ड। तो ये वर्ड आप तो याद रख ही लीजिए, होपलेस, फॉरगोटन एंड एंगिस्ड। चलिए आगे चलते हैं। आगे लिखा है कि the cry of the anguished, जो एंगिस्ड लोग हैं, ऐसे लोग जो अनहैप्पी है, जो दुखी है, तो उन लोगों की भी जो क्राई है, जो आवाज़ है, जो चाहते हैं वो, वो भी मुझे सुनना सिखा दीजिए। ऐसा जो है कवि इन पोएम्स के माध्यम से हमें बताने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। I hope कि आपको ये लाइन भी बहुत ही अच्छे से एक एक चीज़ जो है क्लियर हुई होगी। इसके बाद भी यदि आपको कोई डाउट है तो हमें कमेंट कर दीजिए, उस डाउट पर ज़रूर हम जो है वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे कंटिन्यू। तो चलिए नेक्स्ट लाइन पर चलते हैं। हम नेक्स्ट लाइन में क्या लिखा, teach me to listen Lord to myself, help me to be less afraid, to trust the voice inside in the deepest part of me. चलिए इनका मतलब समझने की कोशिश करते हैं। हम सबसे पहले एक एक शब्द का अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आपको पता है, टीच मतलब होता है सिखाना, पढ़ाना, मी मतलब होता है मुझे, लिसन मतलब होता है सुनना, लॉर्ड मतलब होता है भगवान, गॉड, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं माई सेल्फ। माई सेल्फ मतलब होता है मुझे स्वयं को, अपने स्वयं के लिए माई सेल्फ लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद हेल्प, हेल्प मतलब होता है सहायता करना, हेल्प मी मतलब होता है मुझे, बी मतलब होता है होना और लेस मतलब होता है कम और अफ्रेड मतलब होता है डर, ठीक है। तो इस लाइन में ज़्यादा अर्थ निकले, हेल्प मतलब सहायता करना, मदद करना, मी मतलब मेरी, और टू बी मतलब कि होना, क्या ऐसा होना, लेस मतलब कम, अफ्रेड मतलब डर, ठीक है। तो इसका मतलब तो वैसे ही आप समझ गए होंगे, कम डर होने में मेरी मदद करो, है ना। और उसके बाद देखो टू ट्रस्ट मतलब कि विश्वास रखना, है ना, टू ट्रस्ट, ट्रस्ट करना, विश्वास करना, है ना। उसके बाद में द वॉइस मतलब कि वह आवाज़, ठीक है, आवाज़ होता है वॉइस मतलब। और इनसाइड, इनसाइड मतलब कि आंतरिक, अंदर की, ठीक है, जो हमारे अंदर, हमारे मन में, हमारे जो है हृदय में है, वो होता है इनसाइड। तो इनसाइड, इनसाइड वॉइस या वॉइस इनसाइड मतलब कि जो हमारे अंदर की आंतरिक, जो हमारे हृदय की, मन की, आत्मा की आवाज़ है, उस पर मुझे विश्वास करना, ट्रस्ट करना सिखाओ, ये इसका मतलब हुआ है ना। अभी हम एक एक मतलब देखेंगे फिर से पूरा, अभी तो मैं वैसे ही आपको अर्थ बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में देखिए क्या है, in the deepest part of me, deepest part of me. तो यहाँ पे इन मतलब में होता है, ठीक है, कहीं भी आपको इन दिखाई दे उसका मतलब में समझ लीजिए, ये वाला में, ठीक है, इंग्लिश में ज़्यादातर इसका अर्थ यही होता है, बाकी कहीं थोड़ी बहुत जगह में प्रोनाउंस या अन्य तरह से इसका यूज हो सकता है, तो वो बहुत ही कम जगह होता है। आप इसका अर्थ जो है हमेशा कहीं भी इन लगा रहे तो उसका मतलब में समझिए, ठीक है, एक प्रपोजिशन है, है ना। उसके बाद में दा, दा आपको देखे तो दा एक आर्टिकल है, इसका मतलब जो है एक तो एक आर्टिकल होता है, और आर्टिकल भी दो प्रकार के होते हैं, एक डिफाइंड आर्टिकल होता है और एक अनडिफाइंड आर्टिकल होता है। अनडिफाइंड आर्टिकल जो है ए और एन आता है इसमें, ठीक है, और जो डिफाइंड आर्टिकल होता है उसके अंतर्गत द आता है। तो इसके बारे में हम डिटेल में जब ग्रामर पढ़ेंगे और ग्रामर में खास रूप से जब हम आर्टिकल वाला से, आर्टिकल वाला सेक्शन पढ़ेंगे तो आपको आर्टिकल का ज्ञान मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो दा है, द डिफाइंड आर्टिकल है, मतलब कि ऐसा आर्टिकल है जो किसी चीज़ को पर्टिकुलर, अ, जो नाउन है उसको डिफाइन करता है, उसके बारे में बताता है कि इसकी बात हमने पहले कर चुके हैं और इसका मतलब यह है, वो द बताता है, ठीक है, है ना, वर्णन कर देता है, उसको ज्ञात माना जाता है, अज्ञात नहीं बल्कि। तो इस प्रकार से ये द होता है ना, द की बात तो हम कर लेंगे, यहाँ पे कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। और डीपेस्ट है ना, डीप मतलब होता है गहरा, ठीक है, यहाँ से इतना ले हम डीप, तो डीप मतलब होता है गहरा, और डीपेस्ट कर दिया हमने तो सबसे गहरा, डीप, डीपर, डीपेस्ट, ऐसे तीन फॉर्म हुआ करते हैं, आपने देखा होगा डिग्री तीन प्रकार की बना करती है, है ना। ज़्यादा और ज़्यादा अच्छा, एक तो नॉर्मल रहता है पॉजिटिव, फिर उसके बाद में जो है कंपैरेटिव होता है ज़्यादा, और उसके बाद में सुपरलेटिव डिग्री बनती है, है ना, सबसे ज़्यादा या सबसे अच्छा हो जाता है।
तो जैसे गुड बेटर बेस्ट होता है, ऐसे ये डीप का बनता है, डीपेस्ट बना मतलब सबसे गहरा, बहुत डीपेस्ट, बहुत गहरा। पार्ट मतलब होता है भाग, ठीक है, क्या होता है, भाग होता है, भाग, पार्ट मतलब। ऑफ मतलब होता है का, ऑफ कहीं भी देखे तो ऑफ का मतलब आप का समझ लीजिए, ऑफ मतलब एक प्रपोजिशन है, ऑफ है ना। इसके बारे में भी डिटेल में आपको जब बताऊंगा, जब ग्रामर पढ़ेंगे हम और ग्रामर में प्रपोजिशन वाला सेक्शन पढ़ेंगे, तब इसके बारे में भी डिटेल में बताऊंगा। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ग्रामर की दृष्टि से, और जो है वार्षिक एग्जाम में भी आपको कभी-कभी मिल जाते हैं। बाकी जो है आपको प्रपोजिशन वार्षिक में नहीं मिलने के, लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी जब आप करोगे, बारहवीं के बाद क्या करना है, है ना, सरकारी नौकरी के लिए तैयारी करोगे, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रपोजिशन आपके लिए, प्रीपोजिशन इसे कहते हैं। अपनी मतलब मुझे आपको पता है। चलिए इसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इसको मिटा लेते हैं, रफ कर लेते हैं, अच्छा नहीं दिख रहा है, है ना। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस लाइनों का अर्थ समझना। बेसिकली आपको समझ में तो आ गया होगा, लेकिन एक बार मैं और आपको बता देता हूँ और क्लियर करके। Teach me to listen Lord, ठीक है, भगवान मुझे सुनना सिखाइए। अब किसे सुनना सिखाइए? तीसरी जो पोयम्स है इसमें उन्होंने कहा कि टू my self, मुझे खुद को सुनना मुझे सिखाइए, मुझे मेरे बारे में ही सुनना मुझको बताइए, मुझे खुद को अपने आप को समझना है। अब क्या समझना है, कैसे समझना है, तो help me to be less afraid, help me मेरी सहायता कीजिए, टू बी लेस अफ्रेड कम डरने में मेरी सहायता कीजिए, अर्थात मैं डरता हूँ तो मैं डरूँ ना, इसके लिए मेरी सहायता कीजिए। To trust the voice inside, to trust the voice inside, the voice inside वो है आवाज़ जो मेरे अंदर से आती है, उस पर मैं ट्रस्ट करूं, विश्वास करूं, इसमें मेरी सहायता करो, मदद करो भगवान। उसके बाद में क्या लिखा है, in the deepest part of मेरी, और मेरे अंदर का जो सबसे गहरा पार्ट है, डीपेस्ट पार्ट है, वहाँ से जो आवाज़ आ रही है वही आवाज़ पर ट्रस्ट करना मुझे सिखाइए। इन दोनों लाइन आपस में कहीं ना कहीं लिंक है। उसके बाद चलिए हम नेक्स्ट और लास्ट जो पोएम्स की लाइंस दी गई है lesson 01 की, teach me to listen Lord की, तो उसके बारे में पढ़ लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा है, teach me to listen Lord for your voice in busyness and in boredom, in certainty and in doubt, in noise and in silent, teach me to listen Lord. इस प्रकार से जो है इन पोएम्स का एंड हो जाता है। तो चलिए इसको, इसका जो एक एक अर्थ है, एक एक वर्ड का अर्थ है जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कहीं ना कहीं समझने के लिए, उसको समझने की कोशिश करते हैं पहले।
जैसा कि आप यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं अबाउट द पोएम लिखा है। इसमें पोएम के बारे में और डिटेल में बताया गया है, इसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि फिर भी आप पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा है teach me to listen Lord, इस लाइन का अर्थ तो आपको पता चल ही गया होगा कि हे भगवान मुझे जो है लिसन करना सिखाइए। उसके बाद लिखा है फॉर योर वॉइस। फॉर मतलब होता है के लिए, लिए के लिए इस प्रपोजिशन का यूज किया जाता है। योर मतलब होता है आपका, तुम्हारा। वॉइस मतलब होता है आवाज़, जो कि हमने पहले भी देख चुका है। इन मतलब होता है प्रोपोजिशन, जो हमने पहले देख चुका है प्रीपोजिशन। बिजीनेस मतलब होता है व्यस्तता, जब हम बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं, बिजी रहते हैं, तो उसका यहाँ पे नाउन बन जाता है बिजीनेस। तो बिजीनेस मतलब होता है व्यस्तता। और एंड मतलब और होता है, जो तो आपको नॉर्मली पता होगा। और इन बोर्डम मतलब होता है जब हम बोर हो रहे रहते हैं तो उसी को बोर्डम कहते हैं, ठीक है। जब हम बोर हो जाते हैं उसे बोर्डम कहते हैं, तो वही बोर्डम यहाँ पर यह लिखा हुआ है। इनसर्टेनिटी, जब हम किसी चीज़ को तय कर लेते हैं, किसी चीज़ से निश्चित हो जाते हैं कि यही करना, यही फाइनल डिसीज़न है, कोई फाइनल डिसीज़न ले लेते हैं, तो उसे जो है सर्टेनिटी कहा जाता है या निश्चितता कहा जाता है, ठीक है। और इन डाउट, जब हम डाउट में रहते हैं, कंफ्यूज होते हैं, आ, कोई फैसला नहीं ले पाते, कोई डिसीज़न नहीं ले पाते, बराबर इधर उधर इधर उधर माइंड होता है, उसे डाउट कहते हैं। नॉइज़ मतलब आपको बता दूं जो आवाज़ होता है, जो नॉइज़ है, नॉइज़ मतलब शोर शराबा आवाज़ ये होता है। साइलेंट मतलब बिल्कुल साइलेंट, शांत, शांति जो छाई रहती है उसे साइलेंट कहते हैं। और teach me to listen Lord, फिर से यही लाइन एक बार और यहाँ पर रिपीट हो गई है। चलिए तो इनका अर्थ जानने की हम कोशिश करते हैं क्या है। तो जैसा कि आपको पता है कि अब सबसे पहले पोएट कहते हैं कि teach me to listen Lord, हे भगवान मुझे आप लिसन करना, सुनना सिखाइए। क्या सुनना सिखाइए? फॉर योर वॉइस, जो आपकी वॉइस है वो मुझे सुनना सिखाइए, जो आप चाहते हैं, जो आप करते हैं, है ना, जो आपकी वॉइस है, जो आपकी आवाज़ है, है ना, वो मुझे सिखाइए, ऐसा कवि कहते हैं। उसके बाद क्या सिखाना है उनका, तो वो कहते हैं कि इन बिजीनेस, जब मैं बिजीनेस में रहूं, जब मैं अत्यधिक व्यस्त रहूं अपने काम और काजों में, तब मुझे जो है आप सिखाइए, आपकी वॉइस, आप मुझे बताइए कि क्या करना है मुझे, ठीक है। और इन बोर्डम, जब मैं बोर की स्थिति में रहूं, बहुत ही ज़्यादा बोर हूं, तो उस स्थिति में मैं क्या करूं, तो आपकी वॉइस मुझे बताओ, आपकी वॉइस मुझे सुनाओ कि मैं क्या करूं।
और इन सर्टेनिटी मतलब जब मैं बहुत ज़्यादा निश्चित हो जाऊं तो तब क्या करूं ये बताओ मुझे। और इन डाउट, जब मैं डाउटफुल रहूं तो तब मुझे क्या करना है आप मुझे बताओ। उसके बाद में इन नॉइज़, जब मैं बहुत ज़्यादा जो है शोर शराबा में रहूं, बहुत ज़्यादा हल्ला हो, हो रहा होगा उस समय पे रहूं तो मुझे क्या करना है सिखाइए आप। और इन साइलेंट, जब बहुत ज़्यादा शांति में रहूं तब क्या करना है मुझे सिखाइए। इस प्रकार से कवि कहते हैं teach me to listen Lord, मुझे लिसन करना टीच कीजिए। तो आई होप कि आपको बहुत ही अच्छे से और बहुत ही ज़्यादा अच्छे से समझ में आया होगा lesson 01 English का, जिसका नाम है teach me to listen Lord, जिसमें कवि गॉड से प्रेयर करते हैं और अपनी लाइनों में चार पोएम्स में अपने पास जो नियरेस्ट वाले लोग हैं उनके लिए, अपने दूर जो लोग रह रहे हैं उनके लिए और ख़ुद के लिए और स्वयं गॉड के लिए एक एक पोएम्स में थोड़ी थोड़ी दो दो तीन तीन लाइन की बातें करते हैं और बताते हैं। तो आई होप कि आपको बहुत ही अच्छे से एक एक वर्ड का मीनिंग और साथ ही साथ में एक एक अर्थ बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप कंटिन्यू बने रहें हमारे साथ। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ में और एक नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए गुड बाय।